भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने बुधवार रात महिला क्रिकेट टीम के सालाना कॉन्ट्रैक्ट का ऐलान किया है, जिसमें उसने 22 खिलाड़ियों की संख्या घटाकर 19 कर दी है। इस कॉन्ट्रैक्ट में कई खिलाड़ियों का प्रमोशन हुआ है, तो वहीं कुछ खिलाड़ियों को बाहर का रास्ता दिखा दिया। कॉन्ट्रैक्ट से बाहर होने वाली खिलाड़ियों में एक नाम veda krishnamurthy का है, जिन्होंने हाल ही में अपनी मां और बहन की मौत का दुख झेला है। मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज veda krishnamurthy ने इसी महीने corona की वजह से अपनी बहन को खो दिया था। वहीं पिछले महीने इसी घातक महामारी से उनकी मां की जान चली गई थी। निजी जिंदगी में इतने दुख देखने के बाद अब BCCI ने उन्हें प्रोफेशनल कैरियर में भी झटका दिया है। वैसे वेदा का सालाना कॉन्ट्रैक्ट से बाहर होने का एक कारण उनका पिछले कुछ समय से टीम इंडिया से बाहर रहना भी है। वेदा T20 और वनडे टीम में नियमित नहीं है। वेदा ने अप्रैल 2018 से भारतीय वनडे टीम में जगह नहीं बनाई है। साथ ही वो अपना आखिरी T20 match T20 world cup 2020 में खेली थी। यही कारण है कि उन्हें बाहर का रास्ता देखना पड़ा। वैसे आपको बता दें, महिला क्रिकेट खिलाड़ियों को BCCI ने 3 कैटेगरी में बांटा है, जिसमें ग्रेड ए, ग्रेड बी और ग्रेड सी शामिल है। ग्रेड ए वाले खिलाड़ियों को सालाना 50 लाख रुपए सैलरी मिलती है, तो वहीं ग्रेड बी वाले खिलाड़ियों को 30 लाख और अगर बात करें ग्रेड सी की तो इसमें शामिल खिलाड़ियों को सालाना 10 लाख रुपए सैलरी मिलती है। दोस्तों, इसी तरह की और क्रिकेट न्यूज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल में ऑल सेलेक्ट करना ना भूलें।